दार्ती तूर रहो आज यह और टूर जाना चाहिए इतना खुद हो तभी पड़ा होगा देख मैं हो करेश बड़ा होगे अस्तिमा करो दार्ती उखाड़ दिया स्रीकर हलो एवर्बरण कैसे हैं आप लोग मैं हूँ मनीश और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और अभी हो रहे हैं साम के साड़े पांच और बच्चों को ट्यूसन हो गया तो बच्चे आते हैं तो इतने समझाने के पाद भी कच्रा करी के जाते हैं तो मेरे कच्रा देखा तो मैंने जाड़ू कर दिया है बस हौल को ही साम हो गया था इसलिए मैंने पूरे घर को जाड़ू नहीं किया है अभी बहुत जादा कच्रा कच्रा दीख रहा था इसकी वज़ा से मैंने इसे क्लीन कर दिया है और मौसम इतना अच्छा हो रहा है कि कुछ चटपटा बनाने का मन कर रहा है तो अध्मिन को मैंने आभी कॉल किया था तो उन्होंने भी फर्माइज की है कि मैं उनके लिए आलू का पकोड़ा बनाओं क्योंकि वह आलू बहुत ज्यादा पसत करते हैं आलू के डीसे तो फिर उनके लिए फिर आलू का पकोड़ा बनाना है और यह जाडू हो गया मेरा मैं इसे नहीं उठाओंगी अभी क्योंकि साम हो गया है इसे मैं साइट पे करके छोड़ दूंगी और आपके साइट मौसम कैसा है आप जरूर बताना और कैसे हैं आप लोग यह भी बताना वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक कमेंट चेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और मेरी की वीडियो आपको कैसी ल कमेंट करके जरूर पताना और जो भी कमी हो इस वीडियो में वह भी मेरे साइट जरूर शेयर करना तांकि मैं अपने कलतियों को अच्छे से सुदार सको और आपको अच्छे अच्छे अपटेट देट सको और मुझे जमाना पिल्कुल नहीं आता घर को मेरे का रिक्तम कच किचन के साइट चारी हूँ किचन में कुछ बर्तन रखे हुए थे तो मैं उन्रों को भी थोलूंगी किचन भी मेरा मैसी दीखे रहा होगा आप लोग को मेरे पास बर्तन जली नहीं है इसलिए मैं पर्तन लोग को जो यूज के सामने ही रख देती हूं ताकि मुझे इसलिह कि मिल जाए और सबसे पहले में पर्तन को अच्छे से धोलूंगी और इसमें जो भी कच्रा है वो मैं निकाल के साइड में ढाल दोंगी मैं ज्यादा पानी इस नहीं करना चाहती क्योंकि इतना मच्छर है यहां वापरे क्या बताओ दो मिनट साथी से बैठा ही जा सकता यह जो भी कच्रा है उसे निकाल के साइड में कर दे रही है और कुकर को अच्छे से क्लीन कर दिया जिसमें चावल मावल रहा होगा जिसको मैं साइड कर दिया बार में निकाल के मैं उसे डस्पीन में डाल दूंगी और कुकर को क्लीन कर रही हूं अभी और हस्बेंट आएंग तो फिर वो आएंगे तब डिसाइड करेंगे क्या बनाना है और इतना ओईली खाल ये हैं अभी दिवाली में कि मुझे तो विद्कुल कुछ ओईली खाने का मन नहीं है फिर भी हजबेंड को है तो उनके लिए तो थोड़ा बहुत बनाना ही पड़ेगा मैंने करेली और चनी की सबजी बनाइए थी उसकी रेसिपी की वीडियो इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पर वीडियो डाल रखा है आप लोग मेरे चैनल में जाके शर्च कर सकते हैं आप लोगो रेसिपी मिल जाएगी और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज उसे लाइक, कमेंट, शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मेरा पर्तन भी दूल गया है और मैं और बांकी काम करने के लिए जा रही हूं और मिलेंगे अब तब एक लिए बाय टेक क्यार थैंक यू फूर वाचिंग है